Hello friends, welcome to zakia_ka_kitchen। आज आपके साथ अंडे आलू की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। ये बहुत ही जल्दी बनने वाली डिश है। जब घर में कुछ ना हो और समझ में भी ना आए कि क्या बनाएं, तो अंडे आलू का सालन बना लें तो सभी खुश हो जाते हैं और ये बहुत ही क्विक बन भी जाता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने पाँच अंडे लिए हैं जिन्हें पहले से उबाल लिया है। दो medium size की प्याज का पेस्ट बनाया है। दो छोटे टमाटरों का पेस्ट बना लिया है। बीस पच्चीस मेथी दाने लिए हैं। हाफ टी स्पून garam masala लिया है। वन टीस्पून ginger garlic paste लिया है। टू टेबल स्पून धनिया पाउडर लिया है। वन टीस्पून लाल मिर्च लिया है। हाफ टी स्पून हल्दी ली है। वन टीस्पून नमक लिया। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं और तीन टेबल स्पून तेल लगेगा। सबसे पहले हम अंडों में इस तरह से कट्स लगाएंगे, तीन चार जगह। सभी अंडों में इस तरह से हम कट्स लगा लेंगे। बहुत गहरे कट्स नहीं लगाने हैं। अब हम इसमें क्वार्टर टी स्पून हल्दी, क्वार्टर टी स्पून लाल मिर्च और क्वार्टर टी स्पून नमक डालकर मैरिनेट करेंगे ताकि अंडे अंदर से फीके ना रहें, मसाले इसके अंदर तक पहुंच जाएं, नमक मिर्च। ये सारे अंडे को इस तरह से हमने कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई में वन टेबल स्पून तेल डालेंगे। तेल गरम हो जाए। तेल गरम हो गया है। हम एक एक करके सभी अंडे इसमें डालेंगे और इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। दूसरी तरफ हम कुकर चढ़ाएंगे जिसमें हमने तेल डाला है। तेल गरम हो गया। अब हम मेथी दाना डालेंगे। इसे हम आधा मिनट तक पकाएंगे। आधे मिनट बाद हम इसमें ginger garlic paste डालेंगे। इसे भी हम आधा मिनट तक पकाएंगे। इसमें हमने थ्री टेबल स्पून तेल डाला है और साथ में जिन, जिस तेल में हमने अंडा फ्राई किया था वो बचा हुआ तेल भी डाला है। आधा मिनट हो गया है। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हमें फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। ये देखिए हमारी प्याज फ्राई हो गई है। को फ्राई करने में हमें छः सात मिनट लगा। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो गई है। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो टमाटर की हमने प्यूरी बनाई थी।
इसे चला लें। अब यहीं पर हम सारे सूखे मसाले ऐड करेंगे। इसे मिक्स कर लें। मसालों को अच्छे से भूनने के लिए हम इसमें थ्री टेबल स्पून के करीब पानी डालेंगे। लिड लगाकर इसे छः सात मिनट तक पकाएँगे। देखिए छः सात मिनट इसे हो गया है पकते हुए। अब हम इसे भून लेंगे अच्छे से। मसालों ने तेल छोड़ दिया है, लेकिन हमें इसे बहुत अच्छे से भूनना है, क्योंकि मसाला जितना अच्छा भुना रहेगा, ग्रेवी उतनी ही टेस्टी बनेगी। इसे हमें अभी और भूनना है, जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे। ये देखिए मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है, दानेदार सा। अब हम यहीं पर आलू इसमें डालेंगे। ये हमने चार बड़े आलूओं को काट कर पानी में भिगो रखा था। हमने इन्हें बड़े बड़े टुकड़ों में काटा है। आप अपने हिसाब से काटें। अब हम यहाँ पर पानी डालेंगे। यहाँ पर हमने एक गिलास पानी डाला है। आप अपने हिसाब से ग्रेवी जैसी रखनी है उतना पानी डालिएगा। अब हम इसकी लीड लगाकर इसे एक विसिल आने देंगे और लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक पकाएँगे। और जब स्टीम निकल जाएगी तब इसे ओपन करके चेक करेंगे। देखिए स्टीम निकल गई है। अब हमने इसे खोल कर चेक किया है। आलू हमारे गल गए हैं और तेल देखिए सरफेस पर आ गया है। अब हम इसमें अंडे डालेंगे जो हमने फ्राई करके निकाल लिया था। इसे मिक्स कर लेंगे। अब garam masala ऐड करेंगे। और इसकी लीड लगाकर हम इसे दो मिनट तक और पकाएँगे। फिर हम इसे डिश आउट करेंगे। दो मिनट हो गया है, हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। देखिए अंडे आलू का सालन तैयार है और ये बहुत ही टेस्टी सा बना है। आलू भी बिल्कुल नहीं टूटे हैं, हमने जबकि आलू को फ्राई नहीं किया था। देखिए अब हम इसे धनिया पत्ती से गार्निश करेंगे और ऊपर से थोड़ा सा garam masala डाल देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।